हेलो दोस्तों, मैं Saurabh malik आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NTPC की वैकेंसी के बारे में, जिसका कल नोटिफिकेशन सॉरी परसों नोटिफिकेशन आ गया था। कल से फॉर्म भरे जाने स्टार्ट हो गए थे। कल ही मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें आपको टोटल चीज़ें बताई थी इस वैकेंसी के रिगार्डिंग, जितनी भी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, एज लिमिट है, क्वालिफिकेशन है। बट उसके बावजूद भी बहुत सारे बच्चों के यहाँ पे कमेंट आए, बहुत सारे डाउट्स थे, तो वो सारे के सारे मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होती रहे। और मैं बता दूँ, जो नए स्टूडेंट हैं जो पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि NTPC के रिगार्डिंग मैं पूरा का पूरा कोर्स अपलोड करने वाला हूं, मैथ का भी, रीजनिंग का भी और जीके का भी। तो बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन होने वाली है आपका। पाँच या छः तारीख से मैं स्टार्ट कर दूंगा, तो आप अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक लाइक के साथ में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बात करूँ मैं सबसे पहले क्वेश्चन की, तो यहाँ पे पूछा जा रहा था कि सर अगर अगर हमारी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुई है या फिर हम थर्ड ईयर में हैं तो क्या अप्लाई कर सकते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे क्लियरली बता दिया गया है कि candidate waiting for final result और prescribed education qualification should not apply. जो फाइनल रिजल्ट का भी वेट कर रहे हैं तो वो भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो जिनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुई है वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं, पहली बात। बहुत सारे बच्चे एक चीज़ भी पूछ रहे हैं कि सर मैंने बी ए किया है, मैंने बी एस सी किया है, मैंने बी कॉम किया है, मैंने बी टेक किया है, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, बैचलर डिग्री कोई भी होगी, बैचलर डिग्री कोई भी हो, चाहे उसमें बी ए हो, बी एस सी हो, बी कॉम हो, कोई भी हो, बी टेक हो या फिर कोई भी हायर डिग्री हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ आप ग्रेजुएशन पास होने चाहिए, ठीक है, और फाइनल रिजल्ट आपके हाथ में होना चाहिए। अपीयरिंग स्टूडेंट इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन सबसे पहला यही था। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ पे बात करूँ मैं एज रिलैक्सेशन की, तो कल मैंने एज रिलैक्सेशन के बारे में भी बात नहीं किया था, तो उसके बारे में भी अभी बात कर लेते हैं। यहाँ पे बात की जा रही है O B C non creamy layer के बारे में। तो देखिए इसमें दिया जा रहा है आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन, यानी कि आपका देखिए अट्ठारह से तीस तक तो फॉर्म भर ही सकते हैं। अब अट्ठारह से तीस तक तो जनरल वालों की हो गई। अगर आप O B C non creamy layer में है तो आपको थ्री ईयर का और एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन मिल जाएगा, थ्री ईयर का और आपको मतलब जो है कोटा मिल जाएगा एज में, ठीक है। यहाँ पे एस सी एस टी की बात की जाए तो उनको फाइव ईयर का मिलेगा। तो ये हो गई ओ बी सी और एस सी एस टी वालों के बारे में। अगर यहाँ पे बात की जाए एक्स सर्विस मैन की, तो एक्स सर्विस मैन को थ्री ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा अप टू थर्टी ईयर, यानी कि thirty year plus number of year service render in the defence plus three year, यानी कि आपने जितनी भी सर्विस की है, एक्स सर्विस मैन की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, उसमें प्लस थ्री ईयर का आपको रिलैक्सेशन मिलेगा एक्स्ट्रा।
ठीक है। ये अनरिजर्व के लिए यानी कि आपका जनरल कैटेगरी के लिए, ओ बी सी वालों के लिए इसमें ही आपका थ्री मिल जाएगा और एस सी एस टी वालों के लिए इसमें भी थ्री मिलेगा, यानी कि इसमें तीनों को ही, चाहे आप जनरल में हो चाहे ओ बी सी में हो चाहे एस सी एस टी में हो, आपको थ्री ईयर का ही रिलैक्सेशन मिलने वाला है। अभी मैं बात करूँ पी डब्ल्यू यानी कि फिजिकल जो हैंडीकैप्ड होते हैं उनके बारे में, तो उसमें आपका अनरिजर्व कैटेगरी को मिलेगा टेन ईयर का, ओ बी सी को मिलेगा आपका नॉन क्रीमी लेयर वालों को थर्टीन ईयर का रिलैक्सेशन मिलेगा और एस सी एस टी वालों के लिए फिफ्टीन ईयर का रिलैक्सेशन मिलने वाला है। जो रिलैक्सेशन है ये थर्टी के ऊपर है, यानी कि तीस साल तक तो आपके जनरल कैटेगरी होगी, उसके ऊपर जो ये रिलैक्सेशन मिलेगा उसमें ये मतलब उससे ऊपर ही आपको ये सारी की सारी छूट मिलने वाली है, ठीक है। बाकी और ये सारी आप पढ़ लीजिएगा, जम्मू कश्मीर के हैं तो उसमें आपको थर्टी एट ईयर का मिल जाएगा, फोर्टी ईयर तक मिल जाएगा, ये आपको अलग से है, ठीक है। ये इतने ईयर तक है, ये इतने ईयर का रिलैक्सेशन नहीं होगा। ये कभी आप सोचेंगे तीस से ऊपर पैंतीस साल का आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, ये इतने अप टू यहाँ पे है कि up to thirty five year, यानी कि इतने ईयर तक आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। फिर बाकी आप पढ़ लीजिएगा पूरा, अगर मैं डिटेल में जाऊँगा तो ये बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है, पूरा मैं इसको कवर नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। जम्मू कश्मीर के हैं या फिर कहीं और पे है, आ, मतलब आप की शादी हो गई या फिर आप उसके बाद फॉर्म भर रहे हैं या फिर आपका डाइवोर्स हो गया उसके बाद आप फॉर्म भर रहे हैं, तो इसमें एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा आपके बहुत सारे आ, आपको रिलैक्सेशन मिल रहा है, ठीक है। जैसे इसमें मिल रहा है up to thirty five thirty eight, अगर आपने आपकी दूसरी शादी नहीं हुई है तो तभी आपको ये मिलेगा चालीस साल तक का। अगर आप चालीस साल के नहीं हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये हो गया, ठीक है। इसमें एज की भी कल मैंने बात बता दी थी, तो वो वीडियो भी आप देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। वो बहुत ही दस मिनट की वीडियो, उसमें सब कुछ मैंने बताया है, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये तो मैंने बता ही दिया सारी सारी चीज़ें। एग्जामिनेशन फ़ीस की भी मैंने बता दी थी आपको कल, बट अभी भी मैं बता देता हूँ। पाँच सौ रुपये हैं इसमें आपका जनरल और ओ बी सी वालों के लिए, जिसमें आपको चार सौ रुपये रिफंड हो जाएंगे। अब चार सौ रुपये कब कैसे रिफंड होंगे, अगर आप स्टेज वन में सी बी टी स्टेज one में प्रेजेंट होते हैं, अपनी अटेंडेंस लगवाते हैं, आप एग्जाम देते हैं, तो आपको चार सौ रुपये रिफंड हो जाएंगे उसी बैंक अकाउंट में जिससे आप फीस पेड करते हैं। और यही बात आपकी एस सी एस टी वालों के लिए है और सभी फीमेल के लिए है, जितनी भी आपके मतलब गर्ल्स इस फॉर्म को भरेंगे, वो चाहे एस सी में हो, चाहे एस टी में हो, चाहे जनरल में हो, चाहे ओ बी सी में हो, उनके ढाई सौ के ढाई सौ पैसे रुपये आपके वापस हो जाएंगे। तो ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एक यहाँ पे ये भी पूछा जा रहा था कि ई डब्ल्यू एस क्या है, तो इकोनॉमिकली वीक सेक्शन जो है, ये जो रिजर्वेशन मिलता है टेन परसेंट का इकोनॉमिकली वीक सेक्शन को, उसमें भी आपको मैं बता देता हूँ, जिसकी इनकम आठ लाख रुपए से कम है तो उनको इसमें बेनिफिट मिलेगा। ये भी बहुत सारी डिटेल में आपको देखनी पड़ेगी, इसमें भी आपको एक सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा, जैसे एस सी एस टी और ओ बी सी का बनवाना पड़ता है, मतलब वैसे ही आपको ये भी करना पड़ेगा। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा कि आठ लाख से अगर आपकी इनकम कम है, यानी कि आपके पापा की इनकम कम है, तो आप इकोनॉमिकली वीक सेक्शन में आएंगे और आपको एक रिजर्वेशन मिल सकता है टेन परसेंट का वैकेंसीज में, ठीक है।
स्टेज वन की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आ, पूरे एग्जाम पेपर की, तो देखिए नब्बे मिनट का ये एग्जाम होगा आपका। जो ये सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, जिसमें आपके जनरल अवेयरनेस आएगी चालीस नंबर की, मैथमेटिक्स आएगी आपकी तीस नंबर की, जनरल इंटेलिजेंस यानी कि आपकी रीजनिंग आएगी तीस मार्क्स की। ये टोटल कितना हो गया, हंड्रेड मार्क्स का। आपका सौ मार्क्स का पेपर होगा जिसमें आपको नब्बे मिनट मिलेगी, ठीक है। और जो ये एक सौ बीस मिनट है ये फिजिकली कैंडिडेट के लिए है, फिजिकली जो हैंडीकैप्ड होते हैं उनके लिए आपके लिए बीस एक सौ बीस मिनट मिलेगी, ठीक है। नब्बे मिनट ये सभी के लिए नॉर्मल कैंडिडेट के लिए है। तो इस चीज़ को आप देख लीजिए देख लीजिएगा। सी बी टी वन की मैं बात कर रहा हूँ इसमें, ठीक है। और जो ये सी बी टी टू होगा, और यहाँ पे एक बहुत सारे बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन पूछते हैं। ये क्या ऑफलाइन होगा? ये ऑफ ऑफलाइन नहीं, ऑनलाइन पेपर होगा, ठीक है। कंप्यूटर कंप्यूटर बेस्ड है, सी बी टी उसको ही बोलते हैं, ठीक है। अब सेकंड स्टेज की अगर मैं बात करूँ तो सेकंड स्टेज में कुछ आपका थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसमें जनरल अवेयरनेस का पोर्शन पचास हो जाएगा, मैथमेटिक्स का पैंतीस हो जाएगा और रीजनिंग का भी पैंतीस रहेगा, ठीक है। इसमें भी आपको जो टोटल क्वेश्चंस मिलेंगे वो एक सौ बीस मिलेंगे। अभी इसमें एक सौ बीस हो गए हैं, उसमें कितना था आपका सौ क्वेश्चन थे। अभी भी टाइम आपको नब्बे मिनट ही मिलेगा। इसमें आपके निगेटिव मार्किंग वन थर्ड रहेगी। नॉर्मलाइजेशन का भी इसमें आ, मतलब प्रावधान है आपका, टेंशन मत लीजिएगा। अगर आपका पेपर हार्ड या ज़्यादा इजी आता है तो उसमें नॉर्मलाइज होके वो मेरिट आपकी उसके बाद ही लगेगी। तो ये चीज़ें सारी मैं आपको एक एक बता रहा हूँ जो मेरे से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो यहाँ पे भी टाइम आपको नाइन्टी मिनट का ही मिलेगा। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, वो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग मैंने चीज़ें बता दी हैं। अगर अभी भी आपका कोई क्वेश्चन बचता है, ठीक है, अभी मैं कमेंट ले रहा हूँ यहाँ पे, जो कमेंट में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो इनसे आपको और भी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, मैं डायरेक्ट बताऊंगा, ठीक है। अगर इसके बाद भी कोई क्वेश्चन बचता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आपको यहाँ पे आई बटन में ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ से जाके देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे एक बच्चे ने पूछ रखा है दोनों फॉर्म भर सकते हैं क्या टेन प्लस टू और ग्रेजुएशन लेवल के? तो ये भी एक क्वेश्चन था, यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि आप दोनों फॉर्म नहीं भर सकते हैं। एनटीपीसी में सिर्फ आप एक ही फॉर्म भरेंगे, या तो आप ग्रेजुएशन लेवल का भर सकते हैं या फिर आप टेन प्लस टू लेवल का भर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। दूसरा वाला है, सर प्लीज़ बताइए बारह और ग्रेजुएशन लेवल का जो पोस्ट है दोनों में फॉर्म भर सकते हैं, तो यही सेम क्वेश्चन होगा। सर हम पांच पोस्ट में भी भर सकते हैं क्या? तो यहाँ पे ये भी एक क्वेश्चन है कि हम सारी पोस्ट में भर सकते हैं क्या? तो आप सारी पोस्ट में नहीं भरेंगे, एनटीपीसी के लिए आप एक जोन से फॉर्म भरेंगे, ठीक है। किसी भी आप एक जोन से फॉर्म भरेंगे। अगर आप दो जोन से फॉर्म भरते भर देते हैं तो रिजेक्ट हो जाएगा, या फिर आप अलग अलग किसी भी पांच पोस्ट में या फिर दो पोस्ट में भर देते हैं वो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। बस आपको एनटीपीसी के लिए ग्रेजुएशन और टेन प्लस टू लेवल में फॉर्म भरना है। बाकी की चीज़ें आपको स्टेज वन के बाद क्लियरिफाई की जाएगी कि कैसे कैसे आपको कौन सी पोस्ट दी जाएगी, वो आपको प्रेफरेंस बाद में भरनी है, अभी नहीं भरनी है। तो सिर्फ आपको एक फॉर्म भरना है, दो जोन से नहीं भरना है, एक ही जोन से भरना है। आप टेन प्लस टू में भर सकते हैं या फिर आप ग्रेजुएशन लेवल में भर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें क्लियर मैं आपका करता हुआ चल रहा हूँ। दूसरा क्वेश्चन है, सर ग्रेजुएशन लेवल से फॉर्म फिल किया के लिए कितनी परसेंटेज चाहिए? कोई परसेंटेज नहीं चाहिए, बस आपने ग्रेजुएशन पास की होनी चाहिए और कोई भी परसेंटेज नहीं चाहिए। नेक्स्ट है, हम फॉर्म भर सकते हैं क्या? मेरे माँ मेरे ट्वेल्थ में फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव है, तो नहीं भर सकते हैं भाई। अगर आपका पचास परसेंट से, देखिए ट्वेल्थ में क्राइटेरिया रखा गया कि आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स कंपलसरी है, अगर आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको कोई भी डाउट है इसी तरीके से मैं आपके क्लियर करता रहूँगा। Sir ten plus two pass कौन सी पोस्ट है? तो पोस्ट वो बहुत सारी है, वो मैंने इससे पहली वीडियो में बता दिया था, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। सर बीए फाइनल ईयर है चले चाहिए, मतलब बीए फाइनल ईयर चाहिए, मतलब समझा नहीं मैं। बीए फाइनल ईयर है तो नहीं भर सकते भाई। तो अगर आप ये पूछना चाह रहे हैं कि बीए फाइनल ईयर है तो भर सकते हैं क्या, तो नहीं भर सकते हैं। नेक्स्ट है, सर इंटर और ग्रेजुएशन दोनों अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। रांची का कितना, रांची का पता नहीं कितना है। जनरल ओबीसी का फिफ्टी परसेंट क्यों है, एस सी एस टी क्यों नहीं है, इससे अच्छा तो ये चीज़ नहीं पता भाई मेरे को भी, ठीक है। टेन प्लस टू और ग्रेजुएशन दोनों में फॉर्म डाल सकते हैं, नहीं डाल सकते। सर ये एग्जाम ऑफलाइन होगा? नहीं, ऑनलाइन होगा है, ठीक है। Thanks ये बताने के लिए कि S C S T pass only, तो एस सी एस टी के लिए ट्वेल्थ में, हाँ एस ट्वेल्थ में अगर एस सी एस टी के लिए कोई भी क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, केवल आपको टेंथ पास होना चाहिए। ये आपका ओ बी सी और जनरल वालों के लिए रखा गया है कि आप ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स लेने लेके आने चाहिए, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं। सर जो स्टूडेंट फाइनल ईयर में है रनिंग चल नहीं भर सकते हैं भाई, जो फाइनल ईयर में है वो बिल्कुल नहीं भर सकते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ इस चीज़ को। सर ग्रेजुएशन अपेयरिंग नहीं भर सकते हैं। क्या सारे पोस्ट में फीमेल अप्लाई कर सकती हैं? बिल्कुल आ, सारी पोस्ट में। देखिए फीमेल के लिए कोई भी ऐसी नहीं रखी गई कि इस वैकेंसी में नहीं, फीमेल सारी पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं, तो इस चीज़ की भी कोई टेंशन नहीं लेनी है आपको, ठीक है। ट्वेल्थ वाली वैकेंसी में मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं क्या? फीस भी अलग अलग पेमेंट करनी होगी और सिचुएशन में रिफंड क्या क्या होगा? देखिए ये बहुत बच्चे गलती कर लेते हैं और फिर बाद में कोई भी उनके लिए वैकेंसी नहीं बचती है। अगर आप फॉर्म भर रहे हैं तो केवल एक फॉर्म भरिए, को किसी भी दो जोन से फॉर्म नहीं भरना है, एक फॉर्म से फॉर्म मतलब एक जोन से फॉर्म भरना है, एक ही वैकेंसी में फॉर्म भरना है। आप ये क्या सोचते हैं कि अलग अलग तीन चार वैकेंसी में फॉर्म भर दूंगा, अलग अलग फीस पेमेंट कर दूंगा। अब बहुत सारे चीज़ें आपको ये साइबर कैफे वाले नहीं बताएंगे जो फॉर्म भरते हैं या फिर आप खुद से भरते हैं, ये गलतियां कर देते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको बिल्कुल कुछ भी ऐसा नहीं करना है, बस एक फॉर्म भरिए। अगर आपको टेन प्लस टू लेवल पर भरना है तो एक फॉर्म भरिए और उसमें आपकी सारी प्रेफरेंस बाद में फिल होगी, ठीक है। और कुछ बच्चों का एक क्वेश्चन और था यार, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, चलिए अभी ध्यान आएगा तो बाद में बताऊंगा, ठीक है। एग्जाम कितने स्टेज में होगा? दो स्टेज में होगा, सीबीटी वन और सीबीटी टू, दो स्टेज में आपका एग्जाम होना है, ठीक है। सीबीटी वन जो होगा वो सभी के लिए कॉमन होगा, सभी के लिए कॉमन होगा। सीबीटी टू में फिर आपका अलग अलग होने वाला है, ठीक है। सर मैं ट्वेल्थ की सारी पोस्ट अप्लाई कर सकता हूँ, बस आप एक फॉर्म भरिए, सारी आपकी ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगी। सर इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन दोनों को अलग अलग डाल सकते हैं कि नहीं डाल सकते यार?
मैं ओ बी सी में आती हूँ, मेरा टेन प्लस टू में फोर्टी एट है, नहीं भर सकते हैं। अगर आप टेन प्लस ओ बी सी में आते हो और टेन प्लस टू में फोर्टी एट है तो नहीं भर सकते हैं, ठीक है। और मेरा पी सी एम इंटर किया है तो मेरा टेन क्लास में तो सिक्सटी परसेंट है, प्लीज़ रिप्लाई। अभी देखिए टेंथ लेवल की वैकेंसी नहीं है, टेंथ लेवल की जो आएगी आपकी लेवल पोस्ट वन आएगी, उसमें आप फिल कर सकते हैं। अभी आपके अगर फोर्टी एट परसेंट है ट्वेल्थ में तो आप नहीं फिल कर सकते हैं। बैचलर डिग्री नहीं है सर, तो नहीं है तो नहीं भर सकते भाई दोस्त, ठीक है। ग्रेजुएशन फाइनल ईयर नहीं चलेगा, नहीं होगा, ठीक है, कोई नहीं भर सकता है फाइनल ईयर में। T C T C C border का बोर्ड कितना है, तो ये आपको इससे पहले वीडियो में ही मिल जाएगा, आपने जिस वीडियो में कमेंट किया है। सर जिसकी पास इंटर प्लस बी ए दोनों का डिग्री है तो वो दो वैकेंसी फिल कर सकता है, नहीं कर सकता है। देखिए इंटर और ग्रेजुएशन लेवल तो सभी के पास है ना, मैक्सिमम स्टूडेंट के पास, तो क्या वो अलग अलग वैकेंसी फिल करेंगे? नहीं भर सकते हैं, सिर्फ आप एक भरेंगे। यही चीज़ मैं आपको बताता आ रहा हूँ। जो स्टूडेंट एनटीपीसी लेवल की भर्ती में फॉर्म भरे भरेगा क्या वो लेवल वन भी भर सकता है? हाँ, ये क्वेश्चन एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो अभी फॉर्म भर देगा एनटीपीसी की, वो लेवल वन की जो वैकेंसी आएगी वो उसमें भी भर सकता है, तो इस चीज़ की टेंशन मत लीजिएगा। इसलिए बोलता हूँ कि वीडियो को पूरा देखा करें, आपका हर एक डाउट, हर एक प्रॉब्लम, वो मेरी भी प्रॉब्लम है, मैं हमेशा सोल्व करता हूँ, हमेशा सोल्व करता रहूँगा। तो आपका अगर ये डाउट था कि अगर आप एनटीपीसी में भर रहे हैं और आप आगे नहीं भर सकते तो ये गलत था, आप दोनों में भर सकते हैं। अभी एनटीपीसी में भी भर सकते हैं, लेवल वन की जो पोस्ट आएगी आप उसमें भी भर सकते हैं। दोस्तों आपको ये वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही था। अगर इसके बाद भी आपका कोई सिंगल क्वेश्चन भी बचता है तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, जैसे आपका मन करे वैसे पूछिए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटी का आइकन को ऑन करिए ताकि आपको पल पल की अपडेट मिलती रहे। फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, ट्विटर पे और आप फॉलो कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ अगर आपको लेनी है या फिर किसी भी वीडियो की पीडीएफ लेनी है तो टेलीग्राम पे जाइए, Topic Study सर्च करिए, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप इंस्टाग्राम पे जाइए, Saurabh malik सेवनटीन के सर्च करिए, वहाँ पे जाके आप मुझे फॉलो कर लीजिए, वहाँ से भी आप मुझे अपडेट ले सकते हैं, फिर आपकी जो भी प्रॉब्लम रहती है वो पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।